Hey everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope सब ठीक होगे, सब बहुत अच्छे होंगे। आज जो वीडियो है एक review वीडियो है, आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती थी और ये बहुत दिनों से शेयर करना चाहती थी। आज मुझे टाइम मिला है, थोड़ा सा याद भी आ गया तो आप लोगों के साथ शेयर करनी हुई। ये मैंने प्रोडक्ट बहुत पहले ख़रीदा था और आप लोगों के साथ शेयर भी किया था, बट वो एक हॉल वीडियो में मैंने शेयर किया था और ये प्रोडक्ट का मैंने उतना review नहीं दिया था, मतलब कि डिटेल review नहीं दी थी। अभी मैं यूज़ कर रही हूँ तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ तो शेयर करना बनता है। तो आज मैं बात कर रही हूँ the derma co की तरफ से मैंने बाय किया है बाय किया था creamy face cleanser sensitive skin वालों के लिए। और the derma co तो आप लोगों को पता ही है कितना अच्छा प्रोडक्ट है। मेनली जिनके एक्ने प्रोन स्किन है उनके लिए तो बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स ये बनाते हैं। एंड Derma co अच्छी मतलब कि अच्छे कंपनी में से आती है, बहुत अच्छा ब्रांड है। तो ये मेनली मैंने इसीलिए बाई किया था। Cleanser हम लोग तब यूज़ करते हैं जब हम बहुत हैवी मेकअप यूज़ करते हैं, पार्टी फंक्शंस या डेली बेसिस पे भी कॉलेज गोइंग गर्ल्स यूज़ करती हैं। जैसे मैं videos अभी बना रही हूँ तो मैंने मेकअप यूज़ किया हुआ है। तो इसके बाद हम लोग मेकअप रिमूवर यूज़ करते हैं, उसमें थोड़ा सा अल्कोहल प्रेजेंट रहता है बहुत सारे रिमूवर्स में। तो उसके बाद हमारा स्किन बहुत ज़्यादा हार्श हो जाता है, बहुत बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहता, हेल्दी नहीं हमारा स्किन रहता। तो उसके बाद हम लोग अवॉइड करते हैं फेस वॉश यूज़ करना। हमेशा हम होम रेमेडीज़ यूज़ नहीं कर सकते, हमेशा तो ये नहीं पॉसिबल है। तो इसलिए Cleanser हम लोग यूज़ करते हैं। Cleanser हमारे स्किन को हाइड्रेटेड रखता है, मॉइस्चराइज रखता है एंड हमारे स्किन को हेल्दी रखता है। तो इसलिए हम लोग Cleanser use करते हैं फेस वॉश के रिप्लेसमेंट पे। फेस वॉश हमारा सब्स्टिट्यूट है सोप के लिए। मेनली हमारे स्किन के जो पोर्स हैं, बहुत सारे डर्ट होते हैं, उसको रिमूव करने में बहुत अच्छा है। एंड Cleanser मैंने जैसे ही कहा कि मेकअप जब हम लोग यूज़ करते हैं उसके बाद हम मेकअप रिमूवर यूज़ करते हैं, उसके बाद हम लोग Cleanser यूज़ कीजिए एंड हमारा स्किन बहुत अच्छा रहता है। उसके बाद आप अपना Skincare रूटीन पे जा सकते हो। तो इसलिए मैंने इसको बाय किया था। और अभी मैं videos बनाती हूँ मेनली, तो मैं बहुत सारी मेकअप यूज़ करती हूँ। उसके बाद फेस क्लीन करने के बाद मैं इसको यूज़ करती हूँ। और इसको अगर आप डेली बेसिस पे भी यूज़ कर सकते हो, आप फेस वॉश को रिमूव करके एंड फेस Cleanser यूज़ कर सकते हो। ये थोड़ा सा माइल्ड होता है, इस वजह से भी लोग इसको प्रेफरेंस देना पसंद करते हैं। तो ये the derma co की तरफ से मैंने इसको बाय किया था। और इसकी प्रोडक्ट की बात कर ली जाए तो ये थर्टी एम एल प्रोडक्ट है। इसकी quantity one forty nine rupees इसका प्राइस है। इसके जो जो चीज़ें इसमें प्रेजेंट नहीं है, सिलिकॉन फ्री है, पैराबेन फ्री है, डाई फ्री है, मिनरल ऑयल्स में प्रेजेंट नहीं है। क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट है वो भी यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। इसको आप डेली बेसिस पे um, मतलब कि day and night two times लगा सकते हो जब भी आप अपनी Skincare करते हो। सीरम से पहले या मॉइस्चराइज़र से पहले अपनी स्किन को अच्छी तरीके से क्लीन कर लीजिए। उसके बाद अपनी स्किन के ऊपर टू टू थ्री ड्रॉप्स को लगाना है, जेंटली अपने स्किन पे मसाज करना है एंड उसके बाद नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए। उसके बाद मॉइस्चराइज़र भी लगा सकते हो, the derma co की तरफ से मिल जाएगा, या फेस सीरम जो भी आप लगाते हो उसको आप लगा सकते हो।
इसको अपने आई एरिया से थोड़ा सा दूर रखिएगा एंड चिल्ड्रंस को आप इसको यूज़ नहीं करने दीजिएगा। अगर आपको इरिटेशन या कुछ ऐसा होने लगता है तो आप प्लीज़ डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए। एंड इस पर यहाँ पे मेंशन किया गया है eight out of ten consumer found skin clean generally after using creamy cleanser. तो ये सच बात है, मैं इस भी इसको यूज़ कर रही हूँ अभी, क्योंकि मेरे भी एक्ने प्रोन प्रॉब्लम्स हो गए हैं, आप लोग देख सकते हो, तो मैं इसी को यूज़ कर रही हूँ। मैं अभी फेस वॉश को थोड़ा सा अवॉइड कर दी हूँ एंड इसको यूज़ कर रही हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। जब आप इसको यूज़ करोगे तो इसका कोई भी स्मेल नहीं है, यहाँ पर वैसे मेंशन है। और ये थोड़ा सा वाटरी फॉर्म में है, ज़्यादा इसका क्रीमी टेक्सचर भी नहीं है। एंड जब आप इसको लगाओगे तो फोमिंग नहीं देगा, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि सोप जब आप लगाते हो या फेस वॉश लगाते हो, क्योंकि वो सब्स्टिट्यूट है सोप का, तो उसमें थोड़ा सा फोम आता है, तो इसमें ऐसा कुछ नहीं आपको दिखाई देगा। ये बहुत अच्छा है, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है, मेरे लिए बहुत अच्छा है। जब मैं अभी बहुत ज़्यादा हार्श चीज़ें नहीं यूज़ करना चाहती हूँ, कभी कभी हमारा स्किन बहुत ज़्यादा डिफरेंट मतलब कि होने लगता है क्लाइमेट के हिसाब से भी, तो इसलिए हम लोग टाइम टू टाइम ऐसी चीज़ें लगाना चाहते हैं, तो उसके लिए ये बेस्ट है। मेनली अगर आपका एक्ने प्रोन है तो आप लोग प्लीज़ फेस वॉश छोड़ दीजिए एंड इसी को आप यूज़ कीजिए। आप डेली बेसिस पे भी नहीं, वीक में दो तीन बार भी यूज़ करते हो अपने फेस को क्लीन करने के लिए, तो आप इसी को यूज़ कीजिए। मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। और अगर थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो, थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और भी ऐसी videos मैं लाना पसंद करूँगी, आप लोगों के साथ शेयर करना पसंद करूँगी। हेल्पफुल लगी होगी तो शेयर ज़रूर कीजिएगा, न्यू हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएगा। Thank you so much, bye bye.